हेलो फ्रेंड्स, मैं Naresh Sharma allexamlive classes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम <clears throat> चर्चा करेंगे रीट के सिलेबस को लेकर। रीट लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड दोनों में ही लैंग्वेज सेकंड का सिलेबस बिल्कुल कॉमन है, दोनों में बिल्कुल बराबर है। यहाँ छात्रों 30 questions will carry 30 marks, बच्चों के 30 आउट ऑफ 30, 29, 28 आते रहे हैं। हम इसी प्रयास के साथ भी इसको आज आगे पढ़ेंगे, देखेंगे कि हमारा स्कोर मैक्स रहे 30 आउट ऑफ 30। तो चलिए देखते हैं हमारे सिलेबस में डिवीज़न हुआ है 5 यूनिट्स में। 5 यूनिट आपको यहाँ देखनी है। तो क्वेश्चन पेपर में एक आपको मिलेगा अनसीन पैसेज, एक अपठित गद्यांश, और इसमें क्वेश्चंस जो कंसर्न्ड होंगे वो linking devices, subject verb agreement. Linking devices का मतलब ऐसे शब्द जो शब्दों को, शब्द समूहों को और वाक्यों को जोड़ने का काम करते हैं। तो लिंकिंग डिवाइसेस में हम प्रपोजिशंस पढ़ते हैं और लिंकिंग डिवाइसेस में हम कंजंक्शंस पढ़ते हैं। जब कोई आपसे कहे लिंकिंग डिवाइसेस तो it includes both prepositions and conjunctions. जब कोई आपसे कहे कंजंक्शन तो फिर कंजंक्शन का मतलब and, but, yet, still, so, therefore और otherwise, else, either or, neither nor, not only but also, both and, as, as well as, as if, as though, where, wherever, when, whenever, while, as, as soon as, no sooner than, hardly, scarcely, when, less should, whether or not, till, until, before, after, since, because, though, although, though, although, yet, so that, such that, too, to, as, as, so as, then, if, unless, provided that, that, so that, in order that, even if. और जब आपसे कहें प्रपोजिशंस तो at, in, on, above, over, under, below, among, between, beside, besides, within, above, since, for, before, after, till, until, by.
लिंकिंग डिवाइसेस में प्रपोजिशंस और कंजंक्शंस दोनों शामिल हैं। जब केवल कंजंक्शंस ही कहा जाए तो प्रपोजिशन उसमें नहीं आएंगे, लेकिन linking devices includes both of them. दूसरा आता है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, यानी कि एक सब्जेक्ट का अपनी वर्ब के साथ और वर्ब का अपने सब्जेक्ट के साथ सहमत होना जरूरी होता है। यानी कि सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर होती है, सब्जेक्ट अगर प्लूरल होता है तो वर्ब भी प्लूरल होती है। वर्ब तो सिंगुलर और प्लूरल दो ही तरह की होगी, लेकिन सब्जेक्ट में वेरिएशन मिलते हैं। कभी तो किसी सब्जेक्ट को हम सिंगुलर ट्रीट करते हैं और कभी उसको हम प्लूरल ट्रीट करते हैं, इसलिए हमें कुछ इसके कुछ ज़्यादा नियम देखने पड़ते हैं। इसके बाद में छात्रों आता है इन्फ्रेंसेस, यानी कि कथन निष्कर्ष, यानी कि फैलेसीज। ये आपका यूनिट फर्स्ट है। इस यूनिट के लिए हमारे पास मार्क्स वेटेज रहेगा five. Second unit, second unit के लिए भी unseen poem which you have never read before either, या तो कविता आपने पहले पढ़ी नहीं या कोई अज्ञात कविता। अब इस पोयम में से लिटरेचर का कुछ पार्ट, जैसे alliteration, simile, metaphor, personification, assonance, rhyme scheme, ये चीजें आपसे इसमें पूछी जानी है। यूनिट सेकंड, इसके भी मार्क्स वेटेज फाइव ही है। इसके बाद में आती है छात्रों थर्ड यूनिट। तो यूनिट थर्ड में यूनिट थर्ड में हम देखते हैं modal auxiliaries, can, could, shall, should, will, would, may, might, ought to, need not, dare, use to, must और हैड बेटर। कुछ वोकैब का पार्ट है, फ्रेजल वर्ब होते हैं, <coughs> ईडियम्स होते हैं। लिटरेचर का कुछ पार्ट यहाँ भी है, elegy, sonnet, short story, drama. इस यूनिट के लिए भी मार्क्स वेटेज फाइव। फिर छात्रों आती है यूनिट नंबर फोर। तो फोर में हम लोग देखते हैं basic knowledge of English sounds and their phonetic transcription, यानी कि ध्वनि विज्ञान, यानी कि the science of sound, ध्वनि का विज्ञान है, और इसके लिए भी मार्क्स वेटेज रहेगा फाइव।
यूनिट नंबर फाइव और सिक्स ये दोनों आपके टीचिंग मेथड के हैं। यहाँ मार्क्स का वेटेज रहेगा आपका टेन। सिलेबस जो यहाँ <coughs> डिजाइन किया गया है, इतने ही क्वेश्चंस आते हैं जितना सिलेबस में बताया गया है, लेकिन कई बार मेथड के क्वेश्चंस दो तीन बढ़ा दिए जाते हैं, यानी कि दस के स्थान पर बारह तेरह। कई बार फोनेटिक्स के एक दो क्वेश्चन कम कर दिए जाते हैं, लेकिन जो बेसिक डिवीज़न है वो यही है। तो चलिए इस पर हम विस्तार से बात करते हैं ऑनलाइन क्लासेज के माध्यम से। मिलते हैं, thank you.